गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो आज हम लोग Canara Bank के क्रेडिट कार्ड के बारे में कुछ जानेंगे। Canara Bank की क्रेडिट कार्ड कैसे अप्लाई किया जाता है और इनका स्टेटमेंट कैसे देखा जाता है। तो अक्सर कस्टमर लोगों का ये कॉम्प्लेन रहता है कि मुझे स्टेटमेंट नहीं मिला और मेरा स्टेटमेंट मैं देख नहीं पा रहा हूँ। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कैसे ऑनलाइन पे आ, कोई भी कंप्यूटर से या, को, या कोई भी मोबाइल से आप कैसे Canara Bank का क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट देख पा, पाएंगे और आ, अब अगर लेना चाहते हैं तो कैसे कहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कैसे अप्लाई कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, Canara Bank के क्रेडिट कार्ड के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले Canara Bank डॉट कॉम ये वाला Canara Bank डॉट कॉम ये होम पेज पे आ जाना है और एकदम नीचे चले जाइए। ऑनलाइन ऑनलाइन सर्विस रिक्वेस्ट बोल के एक ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन में क्लिक कर लीजिए। तो आपके पास जो ऑप्शन ओपन होगा request for a service, request for a service, यहाँ पे क्या है, आपका अकाउंट नंबर दीजिए, आप इंडिविजुअल है, बिजनेस एंटिटी या ग्रुप इंडिविजुअल, उस हिसाब से आपका डिटेल्स दीजिए, नाम दीजिए, पर्सनल कॉन्टैक्ट पर्सन नेम दीजिए, आपका ही नाम होगा, लोकेलिटी, मोबाइल नंबर, ये सब दीजिए, state, city, email ID, pin number, और यहाँ पे कैप्चा है, ये कैप्चा को जैसा है ऐसा ही आपको यहाँ पे लिखना है। और यहाँ पे रिक्वेस्ट फॉर, यहाँ से आप बहुत सारा चीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये तीन नंबर पे जो कार्ड है ना, issue for a credit card, issue of a credit card, ये वाला ऑप्शन क्लिक करके सबमिट कर दीजिए। तो ब्रांच की तरफ से आपको आपके साथ कांटेक्ट किया जाएगा कि आप क्रेडिट कार्ड लेने के लिए इंटरेस्टेड है, क्रेडिट कार्ड के क्या क्या चाहिए नहीं चाहिए, तो ब्रांच की तरफ से आपके आपके साथ कांटेक्ट किया जाएगा। ये तो गया कि मैं क्रेडिट कार्ड लेना चाहता हूँ, रिक्वेस्ट कहाँ से करूँ। दूसरा, अगर मेरे पास क्रेडिट कार्ड है, कैसा क्रेडिट कार्ड, ऐसा ऐसा मेरे पास एक क्रेडिट कार्ड है, तो इसका मैं मुझे स्टेटमेंट देखना है और लास्ट फाइव ट्रांजैक्शन देखना है, ये कहाँ से देख पाएंगे। तो इसके लिए ये शुरू में जो Canara Bank डॉट कॉम ये वाला पेज, होम पेज में जाना है, Canara Bank डॉट कॉम, ये है Canara Bank dot com home page में हम आ गए। और उसके बाद देखिए यहाँ पे लॉगिन बोल के एक ऑप्शन है, राइट साइड में आपको ये ऑप्शन मिलेगा। और अगर मोबाइल से कर रहे हैं तो एकदम नीचे नीचे में चले जाइए, मोबाइल की स्क्रॉल करके जब नीचे आएंगे तो आपको वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। तो ये लॉगिन के अंदर internet, net banking, credit card portal, ये क्रेडिट कार्ड पोर्टल में हमको ओपन करना है। तो यहाँ पे जाके सबसे पहले आपको न्यू रजिस्टर, न्यू यूजर, ये रजिस्टर वाला ऑप्शन में क्लिक करना है। तो यहाँ पे जिस मोबाइल पे आपका ओटीपी आता है उस मोबाइल नंबर देना है और आपका जो क्रेडिट कार्ड है उसका लास्ट फोर डिजिट, मतलब ये वाला last four digit, last four digit यहाँ पे लिखा नहीं है, तो आपका क्रेडिट कार्ड के ऊपर लास्ट फोर डिजिट रहेगा। ये देखिए ये वाला लास्ट फोर डिजिट, ये लास्ट फोर डिजिट आपको देना है।
लास्ट फोर डिजिट दीजिए और उसके बाद ये जो एंटर वेरिफिकेशन कोड जैसा है, जैसे थ्री थ्री नाइन वन, तो आपके हिसाब से ये चेंज होता है, तो जैसा ही है देखिए आप नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट के बाद एक ओटीपी वेरिफिकेशन होगा, ओटीपी वेरीफाई करवा लीजिए और उसके बाद क्रिएट क्रेडेंशियल, क्रिएट क्रेडेंशियल में आपका पासवर्ड सेट करना है और यूज़र नेम सेट करना है, ये सब सेट कर लीजिए तो एक बार आपका सेट हो जाएगा। ये फर्स्ट टाइम एक बार ही करना है, बार बार नहीं करना है। और उसके बाद जैसे ही आपका सेट हो गया तो यूज़र नेम और पासवर्ड जो आप बनाए वो उसको दीजिए और एंटर वेरिफिकेशन कोड, यहाँ पे जो कोड है ये वाला एंटर वेरिफिकेशन कोड दीजिए और लॉगिन बटन में क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप लॉगिन बटन में क्लिक किए तो आपका जो क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट है, क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स, ये वाला पेज ऐसे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले ये व्यू प्रोफाइल ऑप्शन है, आप व्यू प्रोफाइल में क्लिक करके देख सकते हैं। और ये समरी वाला ऑप्शन है, ये समरी में आपका दिखेगा कितना टोटल लिमिट है और कैश में कितना लिमिट है, आपके पास अवेलेबल कितना लिमिट है। और यहाँ पे लास्ट फाइव ट्रांजेक्शन आप क्लिक करके लास्ट फाइव ट्रांजेक्शन देखते देख सकते हैं। और आपका जो कार्ड स्टेटमेंट है ये आप यहाँ से देख सकते हैं। और आ, आपका जो कार्ड का स्टेटमेंट है, कार्ड स्टेटमेंट आप यहाँ से देख सकते हैं। आपको कितना दिन का देखना, आठ का महीना, नौ का महीना, सात का महीना, मानिए आपको जून 2022 का स्टेटमेंट देखना है तो जून 2022 चूज कर लीजिए। उसके बाद एक पीडीएफ ओपन होगा, ये स्टार्ट डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद पीडीएफ ओपन कर लीजिए, आप अपना स्टेटमेंट देख पाएंगे। और उसके बाद क्रेडिट कार्ड के अंदर ये ये तो मंथली स्टेटमेंट है और डेट रेंज में आपका स्टेटमेंट चाहिए। और देखिए आपका पे नाउ भी ऑप्शन है। हाँ, पे नाउ क्या है, ये मानिए आपने कुछ परचेस किया है, मेरा अभी टोटल पेमेंट ड्यू है दस हज़ार, मैं मुझे पाँच हज़ार अभी पेमेंट कर देना है, या दूसरा डेबिट कार्ड से, दूसरा बैंक में कहीं मेरा पैसा है वो डेबिट कार्ड से मुझे पेमेंट कर देना है, तो मैं ये आधार पेमेंट में जाऊंगा और ये पाँच हज़ार दे दूंगा और उसके बाद ये वाला बटन में क्लिक करके पे नाउ कर दूंगा। पे नाउ कर देने से एक पॉपअप आएगा, तो यहाँ पे पे यूजिंग डेबिट कार्ड, ये दूसरा बैंक का क्रेडिट कार्ड से नहीं होगा, याद रखिए दूसरा बैंक का डेबिट कार्ड ही होना है। और यहाँ पे डेबिट कार्ड का डेबिट कार्ड का नंबर दे देंगे, डेबिट कार्ड का एक्सपीरियन मंथ ईयर दे देंगे, CCV card verification code, CVC card verification code वो लास्ट में रहता है, ये तीन डिजिट का होता है, ये दे देंगे, कार्ड होल्डर नेम दे देंगे और मेक, मेक पेमेंट कर देंगे। तो इस हिसाब से मैं कुछ पेमेंट भी कर सकता हूँ। और अनबिल ट्रांजेक्शन क्या है, अभी जो अनबिल क्या अनबिल है क्या, मतलब ये वाला चीज़ अभी तक बिलिंग में नहीं आया। और कन्वर्ट टू ईएमआई, मुझे कुछ ट्रांजेक्शन अगर ईएमआई में करना है तो कन्वर्ट टू ईएमआई में क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे जो अमाउंट है ये दिखेगा, एक लिमिट होता है उसके ऊपर के पाँच हज़ार के ऊपर पे जो भी आप खर्चा किए उसको ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये अमाउंट के ऊपर मैं चौदह हज़ार एक सौ अट्ठानबे रुपये खर्चा किया था, तो इस इसको मैं ईएमआई में कर सकता हूँ, तीन महीने का, छः महीने का, नौ महीने का, बारह महीने का, आठ महीने का। देखिएगा कि आपका अगर फ्लिपकार्ट या अमेजोन से आप ईएमआई में चीज़ें लेते हैं तो उसका इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ता है। नो कॉस्ट ईएमआई बहुत कम क्रेडिट कार्ड में ऑफर रहता है कि ये ज़्यादातर में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट पड़ता है। देखिए मैं अगर 24 महीने में इसे मिटाऊँ ये चौदह हज़ार एक सौ अठानबे को, तो वन पॉइंट वन सेवन करके इंटरेस्ट पड़ता है। कैसे? देखिए मैं मैं खर्चा किया था चौदह हज़ार fourteen thousand one hundred ninety eight. अभी अगर मैं चौबीस महीने में ट्वेंटी फोर मंथ में ये देना चाहता हूँ तो six eighty one point nine six into twenty four, तो मुझे टोटल सोलह हज़ार तीन सौ सतसठ पॉइंट जीरो फोर ये वाला अमाउंट देना है। तो आप भी अपने हिसाब से ये सब देख सकते हैं। पेमेंट हिस्ट्री कितना कितना आप पेमेंट किए, कौन सा डेट रेंज में कि, कितना कितना पेमेंट किए वो भी आप देख सकते हैं। मानिए मुझे मई से मई एक से आज तक कितना पेमेंट किया, तो ये वाला व्यू में जाएंगे तो मैं कितना बार क्या क्या पेमेंट किया वो सब हमको दिख जाएगा, ठीक है। और उसके बाद ये पेमेंट सेक्शन है। पेमेंट सेक्शन में भी जो पे वाला ऑप्शन में जो बोले उतना ही है। और सर्विस सिक्योरिटी आपको अगर अलग से कुछ रिप्लेस चाहिए, देखिए जैसे पिन नंबर, बहुत सारा लोग बोलता है मैं पिन नंबर भूल गया, मुझे पिन नंबर चाहिए, तो पिन नंबर यहाँ से बना सकता है। और टेम्पोररी ब्लॉक अनब्लॉक, आप कार्ड को कुछ कुछ टाइम के लिए, एक दिन, दो दिन, तीन दिन और आ, कुछ घंटे के लिए अगर ब्लॉक करना चाहते हैं। रिपोर्ट ए लॉस्ट, आपका क्रेडिट कार्ड खो गया, आपके पास आईडी पासवर्ड है, आप लॉगिन करके यहाँ पे रिपोर्ट कर दीजिए लॉस्ट और स्टोलन। लिमिट इंक्रीज, हमको लिमिट बढ़ाना है, इधर उधर घूमना नहीं है, जस्ट ऑनलाइन पे ओपन करना है और यहाँ पे बढ़ा देना है। ए चेंज एम पिन, हाँ एड ऑन कार्ड, मुझे दूसरा कार्ड चाहिए, उसको दूसरा कार्ड डीएक्टिवेट करना है, मेरा एड ऑन कार्ड है उसको डीएक्टिवेट करना है। और ये से बहुत सारा ऑप्शन है फ्रेंड्स, आप इनको ठीक ठाक यूज़ कीजिए, हाँ तो आपको पता चलेगा। और इसके बाद भी मैं तो जितना हो सके उतना बोला, इसके इसके बाद भी आपको कुछ जानना है तो आप ये टोल फ्री नंबर पे कॉल कर लीजिए, नहीं तो H O D B S help desk at the rate Canara bank dot com इस मेल आईडी पे आप डिटेल्स लिखिए तो बैंक की तरफ से आपके साथ कांटेक्ट किया जाएगा और आपका जो इंक्वायरी है वो आपको सॉल्व कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स मेरे हिसाब से मैं आपको पूरा पूरा इन्फॉर्मेशन दिए, और इसके आगे भी अगर आपको कुछ जानना है तो आप टोल फ्री नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिए, या नहीं तो मेल आईडी पे डिटेल्स लीजिए तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। फ्रेंड्स और कुछ चार्ज के बारे में बात कर लेना चाहिए, जैसे fees, enrolment fees and annual fees. देखिए enrolment fees will be collected in advance at the beginning of the card year. तो कार्ड ईयर के सबसे पहले शुरू में ये एनरोलमेंट फीस काटा जाता है। जैसे डेबिट कार्ड और ATM कार्ड के लिए ईयर एंड में, तो क्रेडिट कार्ड के लिए शुरू में काटा जाएगा। एनुअल फीस भी शुरू में काटा जाता है। कैश विड्रॉल फीस, ये क्रेडिट कार्ड से आप ATM से भी पैसा ले सकते हैं।
तो उसके लिए cash withdrawal fees at the rate of three percent with a minimum of thirty for every thousand. तो एक हज़ार रुपया अगर ATM से आप उठाएंगे तो उसके लिए आपको थर्टी रुपीज़ चार्ज देना होगा और थ्री परसेंट चार्ज देना होगा। ये कैश विड्रॉल फ्री नहीं है, कैश विड्रॉल के लिए चार्ज लगता है। कार्ड इनएक्टिविटी, कार्ड को आप यूज़ करना है, अगर यूज़ नहीं करेंगे टर्न ओवर टर्न ओवर नहीं होगा तो उसके लिए कार्ड इनएक्टिविटी चार्ज काट लेगा। और एक चीज़ है इंपॉर्टेंट, ये बताना जरूरी है, Canada Visa all variant, Canada Visa card है तो हर महीने के 20 को आपका क्या है बिलिंग पेमेंट्स होगा। और अगर कनाडा मास्टर कार्ड है, कनाडा मास्टर कार्ड और रुपे कार्ड है ऑल वेरिएंट्स, तो एटीन्थ ऑफ एवरी मंथ अठारह तारीख को आपका बिलिंग पेमेंट्स होगा। और लास्ट में मैं और दो तीन लाइन बोल दूंगा। तो ये बताना जरूरी है कि अगर कनाडा कनाडा का RuPay card, RuPay credit card आपके पास है तो air accidental sum accident sum insured for self, self के लिए चार लाख का इंश्योरेंस है और स्पाउस के लिए दो लाख का इंश्योरेंस है। ये एक्सीडेंट अगर होता है, और अगर एक्सीडेंटल डेथ सम इंश्योर्ड, अगर एक्सीडेंट में डेथ हो जाता है तो सेल्फ के लिए दो लाख एंड स्पाउस के लिए एक लाख का इंश्योरेंस है। ये एयर में, ये एयरलाइंस में अगर आप फ्लाइट में है तब अगर कुछ होता है तो ये वाला इंश्योरेंस है। और ये accidental death sum insurance normal death, normal death हो जाता है तो सेल्फ के लिए दो लाख और स्पाउस के लिए वन लाख। मतलब एक क्रेडिट कार्ड आप यूज़ करेंगे तो आपको फ्री में ये इंश्योरेंस मिलेगा। और ये सेम चीज ये नॉर्मल नॉर्मल कार्ड के लिए, वीसा मास्टर रुपे कार्ड के लिए। और अगर ये प्लेटिनम कार्ड हो जाएगा, वीसा मास्टर रुपे कार्ड का प्लेटिनम है, प्लेटिनम कार्ड के लिए एयर एक्सीडेंटल इंश्योरेंस जो है आठ lakh for self and spouse के लिए चार लाख, और एक्सीडेंटल नॉर्मल डेथ के लिए सेल्फ के लिए चार लाख और स्पाउस के लिए दो लाख। और बाकी वो बैगेज इंश्योरेंस है, परचेस प्रोटेक्शन कवर है, ये सब तो है ही। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत बहुत कुछ डिटेल्स है, तो आप ये टर्म्स एंड कंडीशन में जाइए और एफ ए क्यू में जाइए, तो वहाँ से आपको बहुत कुछ चीज़ें, नया नया चीज़ें आपको सीखने को मिलेगा। आप ये सब देखिए और अपने हिसाब से कार्ड को यूज़ कीजिए। Thank you.